क्या उत्तर प्रदेश में AIMIM की पार्टी दंगा कराना चाहती है? क्या AIMIM की पार्टी लोगों को भड़का करके ये बताना चाहती है कि सर तन से जुदा के नारे लगाओ और जितने भी लोग हैं उनको काट डालो? muzaffarnagar के बुढ़ाना से अचानक से एक इस्लामी कट्टरपंथियों की भीड़ नजर आती है शाम को, जिसके बाद से लोग पत्थरबाजी करना चालू कर देते हैं। ऐसा बताया जाता है कि इन सब को व्हाट्सएप पर एक मैसेज आता है, बाकायदा उनको बताया जाता है कि अब तुमको सड़क पर निकलना है और पत्थरबाजी शुरू करनी है, साथ ही सर तन से जुदा के नारे लगाने हैं। हालांकि इसमें AIMIM party के पदाधिकारी समेत 19 लोगों को गिरफ्तार तो किया गया है, लेकिन आखिरकार सवाल ये उठता है कि ऐसा किसने करवाया और आखिरकार ऐसा क्यों हुआ। इस पूरी कहानी के पीछे की सच्चाई क्या है, इस पर आज बात करेंगे। मेरे साथ अभिषेक मौजूद हैं। अभिषेक, बुढ़ाना में जो कुछ भी हुआ है और जिस तरीके से करवाया गया है, क्या कहानी है इसके पीछे?
AIMIM का जब नाम आता है नंदिनी, तो सबसे पहले नाम आता है owaisi का, जिनके बयान कई बार ऐसे भड़काऊ होते हैं कि उनके भाई के खिलाफ कई बार FIR दर्ज हुई। लेकिन मैं उन बातों पर नहीं जाऊंगा। muzaffarnagar के बुढ़ाना में जो हुआ, बुढ़ाना एक विधानसभा है और बुढ़ाना विधानसभा के AIMIM के अध्यक्ष जिनका नाम आजम है, वो दंगे की साजिश रचते पकड़े गए। इनके अलावा दूसरे बड़े नेता हसनैन और राहिल, इनको भी muzaffarnagar की पुलिस ने गिरफ्तार किया है। और इन्होंने प्लानिंग कितनी बड़ी रची थी मैं उसके बारे में बताता हूं। वहां के SSP हैं अभिषेक सिंह। वो घटना 19 अक्टूबर को होती है, लेकिन इसका खुलासा करने में पुलिस को 3 से 4 दिन का वक्त लगता है। उसके बाद 22 अक्टूबर को SSP बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके, मुझे लगता है हिंदुस्तान के इतिहास में ये पहली बार हुआ जब SSP को ये कहना पड़ा कि किसी केस में राजनीतिक पार्टी के ग्रुप में मैसेज डाले गए। आपने जिस मैसेज का जिक्र किया था कि व्हाट्सएप पे मैसेज डाले गए, वो जो व्हाट्सएप ग्रुप था वो AIMIM का व्हाट्सएप ग्रुप था। अब आप सोचिए कि उस ग्रुप में कितने लोग जुड़े होंगे और वो मैसेज क्या डाला गया था, वो उस मैसेज को पुलिस डिकोड कर रही है। लेकिन उस मैसेज के पीछे की कहानी ये थी कि एक व्यक्ति जिसका नाम अखिल त्यागी है, उसने एक ईश निंदा के बारे में कुछ सोशल मीडिया पे पोस्ट किया था। ईश निंदा से जुड़ा ये मामला इतना तेज बढ़ा, उसके बाद लोग सड़कों पर उतर गए और पुलिस ने ये कहानी ऐसे फैलाई गई कि लोगों ने कहा, जो ये ग्रुप में मैसेज वायरल हुआ उसमें ये कहा गया कि जिस आरोपी को पुलिस ने पकड़ा था उसको 6 घंटे बाद छोड़ दिया गया। लोगों की भीड़ इस बात पे उतारू हो गई, हाथों में पत्थर, दिल में नफरत और शहर जलाने की साजिश लेकर ये लोग जब सड़कों पर उतरे तो वहां मौजूद पुलिसकर्मियों ने इन्हें रोका। और उसके बाद अगर ये खुलासा नहीं होता तो मुझे लगता है Bahraich से बड़ी घटना muzaffarnagar में होने वाली थी।
इस पूरे मामले में AIMIM के पदाधिकारी समेत अभिषेक 19 लोगों को गिरफ्तार किया गया है। हालांकि क्या इसमें कोई और पार्टी शामिल होने की ऐसे आशंका जताई जा रही है, क्योंकि एक पार्टी का नाम सामने आ चुका है? क्या ऐसा माना जा सकता है कि कोई और पार्टी भी थी जिसने जो है मुसलमानों को ये संदेश दिया?
अभी कुछ दिन पहले याद होगा आपको कि एक जाली नोट छापने वाले मामले में akhilesh yadav की पार्टी के कई नेता पकड़े गए थे। पहले जब इस तरीके की घटनाएं होती थी तो कई पार्टियों के नेता पकड़े जाते थे, लेकिन ये पहली बार हुआ जब owaisi की पार्टी पर इतने गंभीर आरोप लगे। आप ये सोचिए कि जिन 19 लोगों का आपने जिक्र किया उनमें से 3 लोगों का नाम मैंने बताया और 2 लोग अभी भी फरार हैं, जिनका नाम है रमीज और तारिक। ये दोनों AIMIM के नेता बताए जा रहे हैं और इनका गुनाह क्या है आप ये समझिए, वहां पे हुआ क्या था ये भी समझिए। यहाँ ये हालत इतनी बड़ी थी जब 19 अक्टूबर 20 अक्टूबर की रात ये लोग सड़कों पर उतरे थे तो Bahraich में जो 12 अक्टूबर 13 अक्टूबर की रात हुआ था, जो वहां पे घटना हुई थी रामगोपाल मिश्रा के साथ जो वहां साजिश रची गई, वो समझिए कि उससे भी बड़ी कहानी इधर अखिल त्यागी के साथ हो सकती थी अगर सिंघम एसपी ने एंट्री नहीं ली होती। आप सोचिए ये घटना इतनी बड़ी थी कि 700 अज्ञात लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज हुई है, 16 लोग गिरफ्तार किए गए हैं, जो अब तक की अपडेट है, जो अब तक इस खबर में जानकारी सामने आई है। जो बुढ़ाना विधानसभा है वहां के AIMIM अध्यक्ष ने जो मैसेज डाला, जो ग्रुप में मैसेज वायरल हुए, अगर उनकी संलिप्तता सामने आती है तो आप समझिए कि इस केस को कितना बड़ा करने की प्लानिंग थी। साल 2013 में muzaffarnagar में जो हुआ है, मुझे लगता है वो दर्शक भी नहीं भूले होंगे और कोई नहीं भूला है आज तक। उसी तरीके की साजिश यहां रची जा रही थी। आपको याद होगा ये वही muzaffarnagar है जहां ATS के कमांडो कांवड़ यात्रा के दौरान उतारे गए और वो भी इस बात पर वो ये आशंका थी कि यहां कुछ भी बड़ा हो सकता है, तो अगर पुलिस अलर्ट नहीं होती तो कुछ भी हो सकता।
हालांकि इस पूरे केस पे एसएसपी अभिषेक सिंह की भी बाइट आई है। अभिषेक, उन्होंने क्या कहा है सबसे पहले हम वो दर्शकों को सुना देते हैं।
जनपद muzaffarnagar में 19 अक्टूबर को थाना बुढ़ाना में हुए उपद्रव में पुलिस ने कार्रवाई करते हुए कुल 19 लोगों को गिरफ्तार किया है। इसमें 5 लोग चिन्हित हुए हैं जिन्होंने इस पूरी चीज़ को प्लान किया था और एग्जीक्यूट किया था। इसमें हसनैन, रमीज़, आज़म, तारिक और राहिल हैं। इसमें रमीज़ AIMIM का यूथ जिलाध्यक्ष है और आज़म इसमें AIMIM का नगर अध्यक्ष है। प्रकरण में व्हाट्सएप और अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स का इस्तेमाल हुआ था, जिसमें AIMIM का जो विधानसभा का ग्रुप है उसमें भी ऑडियो वायरल किए गए थे कि अल्लाह के शान में गुस्ताखी हुई है तो लोग इकट्ठा वहां पर हों। इसमें जो प्रथम दृष्टया सामने आया है कि सौहार्द बिगाड़ने का प्रयास किया गया था। एक इंसिडेंट को लेकर उसके संबंध में अफवाह फैलाकर इसमें पॉलिटिकल पार्टी के व्हाट्सएप ग्रुप का इस्तेमाल किया गया था। तो इसमें सामाजिक सौहार्द को बिगाड़ने का जो उनका ताना बाना बुना था उसको हमने तत्काल कंट्रोल कर लिया था।
बुढ़ाना में जो कुछ भी हुआ है, जिसके बाद से पुलिस ने जितनों को गिरफ्तार किया और अभी भी 2 लोग फरार बताए जा रहे हैं, अब उनको पुलिस कहां पर गिरफ्तार करेगी? साथ ही सबसे बड़ा सवाल जो है वो ये कि क्या AIMIM की पार्टी में कोई साजिश रची जा रही है या फिर AIMIM के साथ कोई और भी ऐसी पार्टी है जो लोगों को गुमराह करने की कोशिश कर रही है। आपका इस पर क्या कहना है, आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं।